पालन पुशं आइडिया वीडियो जन्म से तेन साल के बच्चो की माताओं के लिए आज की मिटिंग में आई हुई सभी माताओं का हाड़िक स्वागत है आईए सभी माताओं बच्चो के साथ इकट्टा बैठे चल्ये आज की मिटिंग की शुरुवात एक प्यारे गाने से करते हैं ये गाना होने तक ये वीडियो यहां पॉस करते हैं पिछले हफ्टे की मिटिंग की शुरुआत हमने एक प्यारे गाने से और एक मज़िदार खेल से की थी दिखाये हुए खेलों से बच्चे की बड़ी मासफेशिया जैसे हाथ और पैर कैसे मजबूत होते हैं और साथ ही बच्चे का समाजिक भावनात्मक विकास बैतर होने में कैसे मदद होती है ये देखा था तथा शिशों के विकास में संभावित देरी की जल्द पहचान करना इसके बारे में जानकारी दी थी आपने वीडियो में दी गई जानकारी समझी होगी तथा दिखाए हुए खेल बच्चों से करवाए होंगे चलिए इन सभी के अनुभव यहां सब के साथ साजा करते हैं ये गतिविदी होने तक ये वीडियो यहां पॉस करते हैं हमारी इस गतिविदी का नाम है मिलकर कुछ करते हैं सभी माताओं को रेखा पर खड़ा करे लीडर माता सुतली या रस्सी से उनके सामने बादाएं खड़ी करे अब सभी माताओं की आखों पर पट्टी बांदे अब माताओं को बिना बताए केवल पहली बादा को छोड़ कर बाकी की सभी बादाओं को हटा दे अब उन्हीं बादाओं को पार करके निर्धारे त्रेका तक पहुँचने के लिए निर्देश दे जो माता सही से निर्देशों का पालन करते हुए निर्धारे जंगा पर सबसे पहले पहुचेगी वे विजेता होगी ये गतिविधी होने तक ये वीडियो यहां पॉस करते हैं आशा है ये गतिविधी सभी माताओं ने आनन्द के साथ की होगी चलिए अब आगे की गतिविधी करते हैं जिसका नाम है कुछ नया सीगते हैं बच्चों की तवचा बड़ों के मुकाबले काफी नर्म और कोमल होती है यही कारण है कि सर्दी के मौसम में बच्चों की तवचा काफी शुष्क नजर आती है सर्दी में बच्चों की तवचा को स्वस्त रखने के लिए कुछ खास बातों का ध्यान रखना जरूरी होता है आईए जाने की सर्दियों के मौसम में बच्चों की तवचा का कैसे खयाल रखना चाहिए सीथी सर्द हवाओं से बचाएं सर्द हवाएं शुश्क होती है और यह तवच्वा को काफी रुखा बना देती है कोशिश करें कि बच्चों को बाहर निकालते समय पूरे कपड़े पहनाएं और शरीर के खुले भागों में जैसे हाथों और चहरे पर क्रीम लगाएं नारियल तेल से करें मालिश नारियल का तेल बच्चों की तवचा और सर्द हवाओं के बीच बचाओं का काम करता है दोपहर के समय धूप में बच्चों को तेल लगा कर थोड़ी देर के लिए धूप सेखने के लिए अवश्य बिठाएं पर्याप्त पानी पिलाएं सर्दियों में बच्चे जल्दी पानी नहीं पीते जिस कारण उनके होट सूखने लगते हैं इससे बचने के लिए बच्चों को पर्याप्त मात्रा में पानी अवश्य पिलाएं सर्दियों में हर दिन नहाना बच्चों के लिए मुश्किल होता है इसके लिए गुनगुने पानी में डेटॉल डाल कर उसमें साफ तौलिया गीला कर बच्चे को पोछें इस पंच बात के बाद बच्चों को अच्छी तरह से तयार कर दें इस पंच बात देते हुए कमरे का दर्वाजा बंद रखें ताकि उसे हवा ना लग सके इस जानकारी का फायदा आपको कैसे हो सकता है सभी माताएं बारी-बारी समू में बताएं ये गतिविदी होने तक ये वीडियो यहां पाउस करते हैं चलिए अब आगे की गतिविदी करते हैं जिसका नाम है घर जाके बच्चों के साथ करें आईए सभी माताएं बच्चों के साथ इखटा बैठे इन खेलों को देखें और समझे दिये गए खेलों से बच्चे की आहिस्ता आहिस्ता लिखने की तयारी होने लगती है मा ठाली में चावल लें चावल को ठाली में अच्छे से फैलाएं बच्चे को ठाली में रखे हुए चावलों में उंगली का इस्तेमाल कर हिजी बीजी लिखने के लिए प्रेरित करें बच्चे को कागस पर बाएं से दाएं और उपर से नीचे पैंसिल से लाइन बना कर दिखाएं बच्चे को बाएं से दाएं और उपर से नीचे कहते हुए वैसे ही लाइन बनाने के लिए प्रेरित करें बच्चे को कागस पर पैंसिल से गोल बना कर दिखाएं और हमने गोल बनाया ये बताएं बच्चे को वैसे ही करने के लिए प्रेरित करें ये गतिविदी होने तक ये वीडियो यहां पॉस करते हैं अगले सब्तह की मिटिंग तक ये खेल अपने बच्चों के साथ कुछ समय निकाल कर जरूर खेले खेल खेलते समय आए हुए अनुभव हमें जरूर बताए आज की गतिविदी यहां पर समाप्त हो रही है ऐसी ही और नई जानकारियों और गतिविदीयों के साथ अगले हफ़ते फिर मिलते हैं तब तक के लिए अपना वबच्चों का खयाल रखें धन्यवाद